अमरितपाल सिंग कौन है? अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे बच्चों जैसे सवाल पूछ रही हूँ मैं पूरी दुनिया जान गई है कि अमरितपाल कौन है? मुझे कैसे नहीं पता? मुझे भी पता है हम लगातार आपको अमरितपाल से जुड़ी सभी अपडेट दिखा रहे हैं ये सब जानते हैं कि अमरितपाल पर कई गंभी रारोक प्लगे हैं उसने अपने समर्थकों को भड़काया, भारत में हंगावा मचा दिया, अजनावा में उत्पात मचा दिया कई रिपोर्ट्स में ये भी सामने आया कि उसके तार आईसाई से जुड़े हैं वो भारत में दंगे की साज़ शर्च रहा था, उसे भगोडा करार दे दिये गा लेकिन इन सब के बावजूद कुछ लोग ऐसे हैं जो उसे एक अच्छा शक्स साबित करने में जुटे हुए हैं वो लोग कोई और नहीं बलकि पंजाबी सिंगर सिध्धू मुसेवाला के माता पिता है जिहां, अभी हाल ही में हमने आपको दिखाया था कि सिध्धू मुसेवाला के पिता ने कहा था कि अमरितपाल पर एक्षन एक एजंडा है, जो इसलिए चलाया जा रहा है कि जिससे मुसेवाला की बरसी में लोग इकठा ना हो पाए वही अब मुसेवाला की मा ने हजारों की भीड में अपने खालिस्तानी तेवर दिखाए है मुसेवाला की मा ने अमरितपाल को नैतिक्ता का पाठ पढ़ाने वाला बता दिया तैसल सिद्धू मुसेवाला की मा चरड कॉर स्टेज पर आई, साथ में पिता बलकॉर सिंग भी थे मा ने आवाज में दम भरते हुए कहा मैं तो बस तुहानू एक को ही गल पुछना चाहूंगी इस साड़ा देश आजाद है या गुलाम यानि कि मैं बस तुमसे एक ही बात पूछना चाहती हूँ कि हमारा देश आजाद है या गुलाम वहाँ पर बैठी भीड ने जवाब दिया गुलाम फिर लगने लगे खालस्तान जंदाबाद, खालस्तान जंदाबाद के नारे मंच से ना किसी ने भीड को रोका, ना कोई विरोध हुआ चरंकोर ने आगे बयान दिया कि हमें किसी भुलावे में नहीं रहना चाहिए कि हम आजाद हो गये हैं, हम तो आज भी गुलाम है उसके बाद मुसे वाला की मा ने अमरितपाल का जिक्र करते हुए कहा कि अमरितपाल कौन है, मुझे नहीं पता, लेकिन यहां पर बैठे लोग जानते हैं कि वो नैतिकता का पार्ट पढ़ा रहा था, और गलत नहीं है लेकिन उसे गलत साबित करने की कोशिश की जा रही है। आप खुश सुनिये। लेकिन मुसेवाला की मा को लगता है कि वो नेक काम कर रहा था। आप मुसेवाला की मा की बातों से कितना एक्तिपाक रखते हैं और इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स में जाकर बताना बिलकुल न भूले।